ओम नमो नारायण। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है और इस महीने में कुछ खास त्योहार भी आते हैं, जिनमें से एक है सावन महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसका नाम पुत्रदा एकादशी है। आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे सावन पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा। उससे पहले आप जानेंगे पुत्रदा एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में कि व्रत कब रखना है, कब खोलना है, व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त कब से कब तक रहेगा, एकादशी और द्वादशी तिथि कब से कब तक रहेगी। पुत्रदा एकादशी साल में दो बार आती है, एक पौष मास के शुक्ल पक्ष में और एक सावन मास के शुक्ल पक्ष में। वैसे तो हर एकादशी तिथि भगवान श्री हरि को समर्पित होती है और इस व्रत को रखने से या नियमों का पालन करने से जाने अनजाने में किए गए सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। लेकिन पुत्रदा एकादशी का व्रत उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा लाभदायक है जो संतान सुख से वंचित हैं या जो लोग पुत्र प्राप्ति की इच्छा रखते हो, ऐसे लोगों को या फिर संतान से जुड़ी समस्याओं के निवारण के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत रखना चाहिए। यदि हो सके तो पति पत्नी दोनों को मिलकर इस दिन भगवान श्री हरि की और भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। इस दिन लड्डू गोपाल जी की पूजा करके माखन मिश्री का भोग लड्डू गोपाल जी को लगाना चाहिए। भोग में तुलसी जी की मंजरी या तुलसी दल अवश्य रखने चाहिए। ऐसा करने से संतान सुख भी प्राप्त होता है और संतान से जुड़ी समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। इस बार 8 अगस्त सोमवार के दिन पुत्रदा एकादशी है और सावन मास का अंतिम सोमवार व्रत भी इस दिन रहने वाला है। एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 7 अगस्त रविवार को रात ग्यारह बजकर बावन मिनट से और समाप्त होगी 8 अगस्त सोमवार की रात नौ बजकर एक मिनट पर। तो दशमी तिथि के नियमों का पालन किया जाएगा। 7 अगस्त रविवार को रविवार के दिन शुद्ध सात्विक भोजन किया जाता है और जो लोग व्रत रखना चाहते हैं उन्हें एक दिन पहले ही तुलसी दल भी तोड़कर रख लेने चाहिए। रविवार के दिन तुलसी दल नहीं तोड़े जाते हैं तो आप शनिवार के दिन ही तोड़कर रख लें। 8 अगस्त सोमवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर चार मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर एक मिनट पर। एकादशी का व्रत एकादशी की सुबह से प्रारंभ होता है और अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक रहता है। तो द्वादशी तिथि को सूर्योदय के बाद ही व्रत खोला जाता है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 8 अगस्त सोमवार की रात नौ बजकर दो मिनट से और समाप्त होगी 9 अगस्त मंगलवार की शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट पर। 9 अगस्त मंगलवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर चार मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर एक मिनट पर। 9 अगस्त मंगलवार को सुबह छह बजकर पाँच मिनट से लेकर नौ बजकर पंद्रह मिनट के अंदर अंदर एकादशी का व्रत खोला जाएगा। राहु काल के समय किसी भी तरह का दान आदि देने से बचना चाहिए। तो 9 अगस्त को शाम तीन बजकर तीस मिनट से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक राहु काल का समय रहेगा। इस समय किए गए दान का फल राहु और केतु ग्रह को चला जाता है। तो कोई भी शुभ कार्य करना हो या दान आदि देना हो तो राहु काल के समय को छोड़कर आप किसी भी समय दान आदि दे सकते हैं। अब सुनिए पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा।
प्राचीन समय में भद्रावती नाम की नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसकी कोई संतान नहीं थी, ना उसे कोई पुत्र प्राप्त था। उसकी पत्नी का नाम था शैव्या। उस पुत्रहीन राजा के मन में इस बात की बड़ी चिंता रहती थी कि उसके बाद उसे और उसके पूर्वजों को कौन पिंडदान करेगा। उसकी पत्नी भी इसी चिंता में परेशान रहती थी और उसके पितर भी बड़े परेशान होकर बड़े दुखी मन से उससे पिंड लिया करते थे कि सुकेतुमान के बाद हमें कौन पिंड देगा। इधर राजा भी अपने बंधु बांधव, राज्य, हाथी, घोड़ा इन सब के होने के बाद भी संतुष्ट नहीं था। बस उसके मन में एक ही दुख हर समय रहता था कि वो संतानहीन है। उसका एकमात्र कारण था पुत्रहीन होना। ऐसी मान्यता है कि बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण चुकाया नहीं जा सकता। इस तरह राजा और रानी रात दिन चिंता में रहते थे। एक दिन राजा इस चिंता के कारण इतना दुखी हो गया कि उसके मन में अपना शरीर ही त्याग देने की इच्छा उत्पन्न हो गई। किंतु वो सोचने लगा कि आत्महत्या करना तो महापाप है, इसलिए उसने इस विचार को अपने मन से ही निकाल दिया। एक दिन इन्हीं विचारों में डूबा हुआ वो अपने घोड़े पर सवार होकर वन की तरफ चल दिया। घोड़े पर सवार राजा वन में पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा। उसने वन में देखा कि मृग, बाघ, सिंह, बंदर आदि विचरण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथिनियों के साथ उनके बीच में बड़े प्यार से घूमते हुए विचरण कर रहे हैं। उस वन में राजा ने देखा कि कहीं तो सियार कर्कश स्वर निकाल रहे हैं, कहीं मोर अपने परिवार के साथ नाच रहे हैं। वन के इतने सुंदर मनोहर दृश्यों को देखकर राजा और ज्यादा दुखी हो गया कि इन जानवरों तक के पुत्र हैं, इन जानवरों का भी परिवार है, लेकिन उसका कोई पुत्र क्यों नहीं है, उसका परिवार आगे क्यों नहीं बढ़ता। इसी सोच विचार में दोपहर हो गई। उस दिन एकादशी का दिन था। राजा ने सुबह से कुछ भी खाया पिया नहीं था। अब राजा एक पेड़ के नीचे बैठकर सोचने लगा कि मैंने तो अपने जीवन में अनेकों यज्ञ किए हैं, ब्राह्मणों को स्वादिष्ट भोजन भी कराया है, बहुत दान भी दिए हैं, किंतु फिर मुझे इस जन्म में ये दुख क्यों मिल रहा है? आखिर इसका कारण क्या हो सकता है? मैं अपनी परेशानी किससे कहूँ? कौन मेरी व्यथा को सुनेगा और कौन मेरी व्यथा का समाधान बता सकता है? इस प्रकार राजा अपने ही विचारों में खोया हुआ था। तभी राजा को जोर से प्यास लगी। अब वो पानी की तलाश में उस वन में आगे बढ़ा। काफी दूर भटकने के बाद कुछ दूरी पर उसे एक सरोवर मिल गया। अब राजा जब उस सरोवर में पहुंचा तो उसने देखा कि सरोवर में सुंदर कमल के फूल खिले हुए थे। सारस, हंस, घड़ियाल आदि अपने अपने परिवारों के साथ उस सरोवर में जल क्रीड़ा में मगन थे। सरोवर के चारों तरफ ऋषियों के आश्रम बने हुए थे।
तभी अचानक पानी पीने से पहले ही राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा ने सरोवर से पानी पिया और अपने दाहिने अंगों को फड़कने का शुभ सगुन समझकर वो अपने घोड़े से बड़े प्रसन्न मन से उतरा और सरोवर के किनारे बैठे हुए ऋषियों को प्रणाम करके उनके सामने बैठ गया। ऋषिवर ने जब राजा को अपने सामने देखा तो पूछने लगे, हे राजन, हम तुमसे अति प्रसन्न हैं। तुम्हारी क्या इच्छा है? किस कारण से तुम हमारे सामने बैठे हो? हमसे अपनी परेशानी कहो। तब राजा ने उनसे प्रश्न किया कि हे विप्र, आप कौन हैं और किस लिए यहाँ पर रह रहे हैं? राजा के प्रश्नों का उत्तर देते हुए वे बोले कि हे राजन, हम लोग विश्वदेव हैं। स्नान करने के लिए ही इस सरोवर पर आए हैं और आज पुत्रदा एकादशी है। पुत्र प्राप्ति की इच्छा से इस एकादशी का व्रत करने वाले को अवश्य ही पुत्र की प्राप्ति होती है। जिन्हें संतान ना हो उन्हें संतान सुख भी मिलता है। तब राजा कहने लगे, हे भगवान, हमने तो पुत्र प्राप्ति के लिए बहुत सारे प्रयास किए, किंतु सारे प्रयास व्यर्थ हो गए। अभी तक मुझे पुत्र की प्राप्ति भी नहीं हुई। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हो तो सुंदर पुत्र की प्राप्ति के लिए मुझे आशीर्वाद दीजिए। राजा की बात सुनकर विश्वदेवों ने कहा, राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, इसलिए आप एकादशी के नियमों का पालन कीजिए। भगवान की कृपा से और हम सभी के आशीर्वाद से तुम्हें पुत्र की प्राप्ति अवश्य ही होगी। तब राजा ने ऋषियों के बताए अनुसार पुत्रदा एकादशी का व्रत किया और द्वादशी तिथि के दिन सही समय पर व्रत का पारण किया। व्रत का विधि विधान संपन्न करके तथा उन विश्वदेव ऋषियों को प्रणाम करके राजा अपने घर को वापस आ गए। विश्वदेव ऋषियों के आशीर्वाद से और पुत्रदा एकादशी व्रत के पुण्य प्रभाव से रानी ने यथा समय एक पुण्यात्मा और तेजस्वी पुत्र प्राप्त किया। फिर तो राजा की प्रसन्नता का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। यही नहीं, राजा के यहाँ पुत्र होने से स्वर्ग के पितृपुरुष भी परम संतुष्ट हो गए। पुत्रदा एकादशी के दिन जो भी भक्त सच्चे मन से इस कथा को पढ़ते हैं या दूसरों को सुनाते हैं, भगवान श्री हरि की कृपा से उनके सभी पाप कट जाते हैं और ऐसे भक्तों को अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। संतान सुख की इच्छा रखने वाले भक्तों को संतान सुख भी प्राप्त होता है। प्रेम से बोलिए विष्णु भगवान की जय। इस कथा को सुनने के साथ ही भगवान विष्णु का पीले फल और पीले फूलों से पूजन करना चाहिए और भोग में तुलसी दल अवश्य अर्पित करने चाहिए। उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि पुत्रदा एकादशी के दिन कौन से विशेष उपाय करने चाहिए, भगवान की पूजा कैसे की जाती है, किन-किन बातों का ध्यान रखा जाता है, तो आप हमारे चैनल पर अपलोडेड दूसरी वीडियोस को जरूर देखिएगा।